नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। जश्न मनाने के दूसरे तरीके खोज लें, सुप्रीम कोर्ट का फटाकों पर लगे बैन को हटाने से इनकार, मनोज तिवारी की अर्जी हुई खारिज। जी हाँ दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट से बीजेपी सांसद मनोज तिवारी को झटका लगा है। उच्चतम न्यायालय ने फटाखा बैन के खिलाफ दायर उनकी अर्जी खारिज कर दी। बुधवार को सुनवाई के दौरान दिल्ली सरकार के फटाखों पर पाबंदी आदेश को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कोई दखल देने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी सांसद मनोज तिवारी की अर्जी ठुकराते हुए कहा कि जश्न मनाने के दूसरे तरीके ढूंढ सकते हैं। जस्टिस ए एस बोपन्ना और जस्टिस एम एम सुंदरेश की पीठ ने तिवारी से कहा कि उन्हें अपने समर्थकों से भी कहना चाहिए कि रोशनी और आनंद के पर्व पर फटाखे न चलाएं। याचिकाकर्ता सांसद मनोज तिवारी के वकील ने शिकायत दर्ज कराई कि ग्रीन फटाखों के आदेश के बावजूद कई राज्य पूर्ण प्रतिबंध लगा रहे हैं। जस्टिस ए एस बोपन्ना ने कहा कि स्थानीय स्तर पर अगर कोई प्रतिबंध है तो है, उसे रहने दीजिए, हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। आप त्योहार का उत्सव मनाने के दूसरे तरीके ढूंढ सकते हैं। मनोज तिवारी के वकील ने कहा कि चुनाव परिणाम आदि के दौरान भी तो फटाखे चलाने और आतिशबाजी की अनुमति दी जा रही है। वहीं कुछ राज्यों ने धारा 144 लगाई है। इस दलील पर अदालत ने टिप्पणी करते हुए कहा कि आप अपनी जीत का जश्न अन्य तरीकों से मना सकते हैं। बेहतर होगा कि आम लोगों की मदद के लिए कुछ करें। चुनावी नतीजों के जुलूस जलसों में समर्थक इन्हें फोड़ते हैं, लेकिन जहां भी प्रतिबंध है वहां प्रतिबंध है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, उज्ज्वला योजना को लेकर बड़ा ऐलान, 75 लाख नए एलपीजी कनेक्शन मुफ्त देगी सरकार, जाने कैबिनेट के अहम फैसले। जी हां दोस्तों, सरकार ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत महिलाओं को 75 लाख नए एलपीजी कलेक्शन कनेक्शन देने के लिए सरकारी पेट्रोलियम कंपनियों को 1650 करोड़ रुपए जारी करने के प्रस्ताव को बुधवार को मंजूरी दे दी। सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में लिए गए इस फैसले की जानकारी दी। ठाकुर ने कहा कि मंत्रिमंडल ने उज्ज्वला योजना के तहत 75 लाख नए रसोई गैस कनेक्शन देने पर सहमति जताई है। इसके साथ इस योजना के तहत लाभान्वित होने वाले कुल महिलाओं की संख्या बढ़कर 10.35 करोड़ हो जाएगी। इस पर कुल 1650 करोड़ रुपए का खर्च आएगा, जिसका बोझ केंद्र सरकार उठाएगी। यह राशि सार्वजनिक क्षेत्र की पेट्रोलियम विपणन कंपनियों को जारी की जाएगी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत मई 2016 में प्रधानमंत्री मोदी ने की थी। इस योजना के तहत गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले परिवारों की महिलाओं को मुफ्त में गैस कनेक्शन दिए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रोहित शर्मा के 10,000 वनडे रन पूरे, जडेजा एशिया कप में टॉप इंडियन बॉलर बने। भारत को स्पिनर्स ने ऑल आउट किया, 8 रिकॉर्ड्स भी बने। जी हां दोस्तों, भारत ने श्रीलंका को एशिया कप में 41 रन से हराकर फाइनल में जगह बना ली। टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने 53 रन बनाए। इसी के साथ उन्होंने वनडे क्रिकेट में 10,000 रन भी पूरे कर लिए। एशिया कप में यह उनका दसवां फिफ्टी प्लस स्कोर रहा। उन्होंने इस मामले में सचिन तेंदुलकर को पीछे छोड़ दिया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, रविंद्र जडेजा ने एशिया कप में श्रीलंका के खिलाफ 2 विकेट लिए। इसी के साथ उनके वनडे एशिया कप में 24 विकेट हो गए। रोड टूर्नामेंट के इतिहास में भारत के सबसे सफल गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने left arm pacer Irfan Khan का रिकॉर्ड तोड़ा, जिन्होंने 22 विकेट लिए हैं। वहीं दोस्तों कुलदीप यादव इस रिकॉर्ड में तीसरे नंबर पर हैं। उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ 4 विकेट लिए। अब उनके वनडे एशिया कप में 19 विकेट हो गए हैं। उन्होंने सचिन तेंदुलकर को पीछे छोड़ा है, जिनके नाम 17 विकेट हैं।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, केरल में निपाह वायरस को लेकर चार जिलों में अलर्ट, सात कंटेनमेंट जोन बनाए, मास्क जरूरी, राज्य में अब तक चार केस, दो की मौत। जी हां दोस्तों, केरल के कोझिकोड में निपाह वायरस से दो लोगों की मौत के बाद तीन और जिले कन्नूर, वायनाड और मलप्पुरम में अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ के सात ग्राम पंचायतों को कंटेनमेंट जोन बनाया गया है। कंटेनमेंट जोन वाले इलाके और अस्पतालों में मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। दोस्तों न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक कोझिकोड के जिला अधिकारी ने सात पंचायतों में सभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, आंगनबाड़ी केंद्र, बैंक और सरकारी संस्थानों को बंद रखने का आदेश दिया है। सुबह सात से शाम पांच बजे तक सिर्फ दवाइयां और जरूरी चीजों की दुकानें ही खोलने की इजाजत दी गई है। दोस्तों केरल में निपाह वायरस से अब तक चार मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें दो लोगों की मौत भी हुई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली इन्फ्लेशन, ये फ्री की रेवड़ी नहीं प्रीपेड सेवाएं हैं। दिल्ली में सबसे कम महंगाई होने पर बोले राघव चड्ढा। जी हां दोस्तों, देश में महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन दिल्ली में महंगाई दर सबसे कम होने का दावा करते हुए आम आदमी पार्टी यानी कि आपके सस्पेंडेड राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने कहा है कि दिल्ली सरकार की फ्री शिक्षा, फ्री इलाज, फ्री महिलाओं के लिए यातायात, फ्री पानी, फ्री बिजली, फ्री तीर्थ यात्रा और ईमानदार सरकार ने दिल्ली वालों को जबरदस्त राहत पहुंचाई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, हरियाणा में इंडिया गठबंधन की राह आसान नहीं, आम आदमी पार्टी का अकेले इलेक्शन लड़ने का ऐलान, हुड्डा बोले राजनीतिक दलों का वोट प्रतिशत ठीक नहीं। जी हां दोस्तों, हरियाणा में इंडिया गठबंधन की राह आसान नहीं दिख रही है। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में हरियाणा के नेताओं की ट्रेनिंग के बाद अकेले विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। वहीं पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने यहां तक कह दिया कि आम आदमी पार्टी और आईएनएलडी का किसी भी लोकसभा सीट पर दावेदारी करने का अधिकार नहीं है। हुड्डा ने विपक्षी दलों की एकजुटता को स्वस्थ लोकतंत्र के लिए सराहनीय पहल बताया, लेकिन साथ ही यह भी कह दिया कि सीटों का बंटवारा राजनीतिक दलों राजनीतिक दलों के पास मौजूद वोट बैंक के आधार पर होता है। उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि हरियाणा की सभी दस लोकसभा सीटों पर कांग्रेस ही चुनाव लड़ेगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, नितिन गडकरी का बड़ा ऐलान, कारों में छह एयरबैग नहीं होंगे अनिवार्य। जी हां दोस्तों, वाहनों में यात्रियों की सुरक्षा को लेकर एयरबैग की संख्या बढ़ाने को लेकर लंबे समय से चर्चा हो रही थी। पिछले रिपोर्टों के मुताबिक आगामी अक्टूबर महीने से देश में बेची जाने वाली सभी कारों में छह एयरबैग को अनिवार्य किए जाने की खबर थी, लेकिन आज केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने एक कार्यक्रम में कहा कि इस साल की शुरुआत में नए क्रैश टेस्ट नियम लागू होने के बाद से सरकार भारत में यात्री कारों के लिए छह एयरबैग सुरक्षा नियमों को अनिवार्य नहीं बनाएगी। Automotive component manufacturers association ACMA के वार्षिक बैठक के दौरान केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि सरकार कारों के लिए छह एयरबैग नियम को अनिवार्य नहीं बनाएगी। उन्होंने कहा कि देश में बहुत सी वाहन निर्माता कंपनियां हैं जो पहले से ही छह एयरबैग दे रही है और वो कंपनियां अपनी उन कारों का विज्ञापन भी कर रही है। ऐसे में छह एयरबैग अनिवार्य किए जाने की जरूरत नहीं है।